हे गाइस, आज मैं SHARE करूंगी मेरी कुछ फेवरेट homeremedies जिन्हें मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ एंड किस प्रॉब्लम के लिए मैंने यूज़ किया है और कैसा रिज़ल्ट रहा है वो भी मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी। homeremedies पूरा नेचुरल होता है, केमिकल फ्री होता है, तो इसका रिज़ल्ट थोड़ा टाइम लगता है शो करने में। अगर आप रेगुलरिटी के साथ मेंटेन करोगे तो इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा मिलता है एंड लॉन्ग टर्म तक इसका रिजल्ट रहता है। आप लोग अगर मेरे वीडियो पहले देखे होंगे तो मैं हमेशा बोलती हूँ कि ग्रीन टी पीना स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो मैं ग्रीन टी जब पीती हूँ उसको बैग को मैं करती क्या हूँ, मैं फेंकती नहीं हूँ, फ्रिज में इसको रख देती हूँ एक से दो घंटे के लिए। जब पूरा ठंडा हो जाता है तो इसको मैं निकालती हूँ, जितना एक्स्ट्रा वाटर होता है उसको भी निकाल देती हूँ। उसके बाद अपना आइस के ऊपर मैं यूज़ करती हूँ। इससे डार्क सर्कल्स भी रिमूव होता है, पफी आइज भी इस पर, अ, रिमूव होता है एंड स्वेलिंग जो हो जाता है एंटीऑक्सीडेंट के वजह से जो फाइन लाइन जो रिंकल्स होता है वो भी धीरे धीरे स्लोली इसको रिड्यूस करता है। तो आपका ग्रीन टी भी यूज़ हो गया, इसको फेंको मत, यूज़ करो। एंड मुझे तो पसंद है इसको ऐसे यूज़ करना, एटलीस्ट पाँच मिनट भी रखोगे तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। अब मैं बना रही हूँ मेरा favourite remedies. Korean skin care में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है राइस, और राइस स्किन और हेयर दोनों के लिए अच्छा है। तो मैं बना रही हूँ राइस क्लींजर, जिसके लिए मुझे चाहिए मिल्क और राइस फ्लावर। बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है क्योंकि एक्सफोलिएटर का भी काम करता है एंड स्किन को बहुत अच्छे से डीपली क्लीन करता है एंड अनक्लॉग करता है स्किन को एंड नेचुरली आपका स्किन को बहुत ही एक हेल्दी अच्छा सा ग्लो भी देता है। एंड राइस स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, स्किन को ब्राइट करने के लिए। तो ये तो मैं बहुत ही यूज़ करती हूँ, हफ्ते में तीन से चार बार तो मैं कर ही लेती हूँ नाइट के टाइम पे, क्योंकि नेचुरल भी है, स्किन को कोई भी डैमेज भी नहीं करता है, इसका रिजल्ट ना बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आप लोग भी एक बार यूज़ कर लेना। बहुत कोई एक है कि Korean skin care beauty regime जो है वो फॉलो करना चाहता है, पर वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है और मैंने भी कभी प्रोडक्ट ख़रीदा नहीं। तो मैं राइस फ्लोर का एक क्लींजर क्लीन करती हूँ अपना फेस को, मैं इसको यूज़ करती हूँ एंड ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। आप लोग इसको ट्राई करना, इनफैक्ट आप लोग आज ही ट्राई करना, एक बार ट्राई तो कर ही सकते हो, इंस्टेंट आपको रिजल्ट दिखेगा और आपका स्किन भी कितना अच्छे से स्मूथ और ब्राइट भी दिखेगा। दिख रहा है ना मेरा, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। वही सारे रेमेडीज़ मैं आप लोगों के साथ SHARE करती हूँ जिसका रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इफेक्टिव होता है, ताकि मेरे साथ साथ आप लोगों को भी सारे बेनिफिट मिल सके। तो एक बार ट्राई करके कमेंट में ज़रूर बताना मुझे, ओके।
ये होममेड फेस पैक मैंने अपने टीनेज से लगाना शुरू किया है। इसको बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। टर्मरिक लिया है मैंने थोड़ा सा थोड़ा सा हनी और यहाँ पे कैरेट का जूस लिया है। स्किन का जो टैनिंग होता है, hyper pigmentation, dark spot, dull skin and deeply skin को मॉइस्चराइजर करता है क्योंकि इसमें हनी है। एंड इसको आप वीकली तीन से चार दिन आप कम से कम यूज़ कर सकते हो। फेस मास्क मैंने अपने टीनेज में लगाना शुरू किया है क्योंकि वो टाइम पे मेरा फोरहेड बहुत ज़्यादा ब्लैक था और मेरा जो स्किन में बहुत पिंपल की वजह से बहुत ज़्यादा स्पॉट हो गया है, तो इसको लगाने से मेरा बहुत अच्छे से रिजल्ट हुआ है। धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसमें फेड हुआ है। और इस फेस पैक को आप पंद्रह से बीस मिनट तक रख सकते हो। एंड इस फेस पैक का रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बट आपको ध्यान रखना पड़ेगा नाइट पे ही आप लगाओगे एंड जिस दिन आप लगाओगे उस दिन कोई भी केमिकल प्रोडक्ट यूज़ नहीं करोगे। आप एलोवेरा जेल लगा सकते हो एंड सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट डे। एंड इसको लगाने के बाद आप स्किन में एक इंस्टेंट ब्राइटनेस भी देख सकते हो। और मेरा टॉवल भी आप देख लो, कोई भी वो येलो कलर का कुछ भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे मैंने वाइल्ड टर्मरिक यूज़ किया था। तो आप लोग भी यूज़ करना और इसका रिज़ल्ट मुझे कमेंट में शेयर करना। ये होममेड रेमेडी है मेरा हेयर के लिए, तो इसके लिए मैंने एलोवेरा का दो फ्रेश लीव्स मैंने ले लिया है। आपके पास अगर फ्रेश एलोवेरा नहीं होगा आप जेल भी यूज़ कर सकते हो। अच्छे से इसका जेल को निकाल लेना है हेयर के लेंथ के अकॉर्डिंग, जितना आपके हेयर का लेंथ है। उसके बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से स्मूथ सा एक पेस्ट बना लेना है। पर जब भी आप पेस्ट बनाओगे और जो जेल आप निकाल रहे हो, आपको इतना ध्यान देना है कि आपके हेयर का लेंथ जितना है उतना ही एक्स्ट्रा पानी नहीं डाल सकते हो, कुछ भी आप और ऐड नहीं कर सकते इसको और बढ़ाने के लिए। तो ज़्यादा होगा तो ज़्यादा से ही जेल थोड़ा निकाल लेना। उसके बाद जेल जब निकल जाएगा, स्मूथ सा पेस्ट बन जाएगा, कोकोनट थोड़ा सा ऑयल इसमें ऐड करना है, वो भी हेयर का लेंथ के हिसाब मिक्स कर लेना है। एंड ये स्कैल्प का जो इचीनेस होता है, आपका स्कैल्प में जो बहुत ज़्यादा जो डैंड्रफ जो भी चिपका हुआ रहता है उसको भी रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। एक्सेस जो डार्ट ऑयल जो रहता है हेयर में उसको भी बहुत अच्छे से क्लीन करता है। यूवी रेज से जो आपका हेयर में जो डैमेज हो जाता है, एक जो ड्राई डल एकदम पूरा एकदम खड़खड़ा टाइप जो हेयर रहता है उसको स्मूथ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सो हेयर में मेरा कलर किया हुआ है तो इसको मेंटेन करने के लिए मैं ये यूज़ करती हूँ। दो साल से मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि दो साल से मैंने अपने हेयर में कलर करवाया है और आज तक मैंने एक सिंगल स्पा नहीं करवाया है क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होता है और मुझे उतना कुछ खास लगता नहीं है। सो ये हेयर मास्क मैं यूज़ करती हूँ तो मुझे डीपली कंडीशन भी हो जाता है एंड मेरा बालों को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नरिश रखता है। सो इसको मैं हफ्ते में एक बार यूज़ कर लेती हूँ या फिर महीने में दो से तीन बार मैं यूज़ कर लेती हूँ। इसको आप एक घंटे एटलीस्ट रखो या जो हो सके तो दो घंटा भी रख सकते हो।
कभी भी होममेड कुछ भी यूज़ करते हो आपका फ्लोर गंदा होगा, मेसी होगा। वॉशरूम में भी आप यूज़ कर सकते हो अगर यूज़ करना है, नहीं तो घर पे भी यूज़ कर रहे हो तो उसको क्लीन ज़रूर कर लेना, मैं कर लेती हूँ। आफ्टर वॉश मेरा हेयर बहुत ज़्यादा सिल्की, शाइनी और सॉफ्ट हो गया है, तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। ये है मेरा फेवरेट बॉडी मास्क जिसको बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। इसके लिए चाहिए बेसन और चाहिए नीम पाउडर। आप चाहो तो नीम का पत्ता का पेस्ट भी डाल सकते हो। यहाँ पे मैं बीटरूट जूस यूज़ कर रही हूँ, आप लोग पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। तीनों को बना लिया, बीटरूट बॉडी मास्क मेरा रेडी हो गया। पर फेवरेट क्यों है बताती हूँ, क्योंकि मेरा बैक में एक टाइम पे इतना ज़्यादा क्लीन नहीं था। मेरा बैक बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक दाग था, क्योंकि मेरा बैक में ना बहुत ज़्यादा पिंपल होता था और पिंपल में बहुत ज़्यादा दर्द भी होता था। बहुत सारा मेडिसिन लिया, बहुत सारा होम रेमेडीज़ भी ट्राई किया था। ये होम रेमेडीज़ बहुत हेल्प किया है। वैसे तो ये मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ और इसको यूज़ करते करते मेरा जितना बैक का जितना ब्लैक था, जितना मेरा स्पॉट था, वो सारे चीज़ मेरा रिमूव हो गया है। तो इसको मैं पूरा बॉडी में यूज़ करती हूँ। इसमें नीम का पाउडर है, तो जो फंगल इन्फेक्शन है या फिर जो घमौरी हो जाता है, इचीनेस रहता है ना, उससे भी फाइट करता है। और ये लगाने में आप मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसका कलर इतना प्यारा है ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इसको मैं फेस में भी लगाती हूँ, वो कभी-कभी लगाती हूँ फेस में और बॉडी में इसको दो से तीन बार, अगर जब आपका बहुत ज़्यादा पिंपल का दाग हो, ब्लैक आपका बहुत ज़्यादा जिस टाइम पर प्रॉब्लम है, उस टाइम को कोशिश कीजिए तीन से चार दिन एकदम मेंटेन करके इसको लगाने के लिए। बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट इसका अच्छा दिखने मिलेगा और इतना एक्सपेंसिव भी नहीं है, आप इजीली इस चीज़ को फॉलो कर सकते हो। और मुझे तो बहुत ज़्यादा हेल्प किया है क्योंकि पिगमेंटेशन को रिमूव करता है, डार्क स्पॉट को भी रिमूव करता है, डीपली बॉडी को आपको क्लीन करता है। तो इसको ट्वेंटी तो थर्टी मिनट्स रखने के बाद जब ड्राई हो जाएगा तो इसको सर्कुलर मोशन में अच्छे से अपने बॉडी पे सर्कुलेट करते हुए आपको इसको क्लीन कर लेना है। इससे आपका बॉडी क्लीन हो जाएगा और आपको माइल्ड जो एक्सफोलिएटर होता है वो भी आपका बॉडी में हो जाएगा। सो, आप इसको यूज़ करना और मुझे बताना, क्योंकि इससे तो मुझे बहुत हेल्प मिला है, तो आप लोगों को भी हेल्प ज़रूर मिलेगा। फेस में इंस्टेंट ग्लो के लिए मैं यूज़ करती हूँ रोज़ पेटल आइस क्यूब। इसके लिए चाहिए हमें रोज़ पेटल, ये देसी रोज़ पेटल है जिससे बहुत अच्छा खुशबू आता है, वही लेना है। उसके बाद अच्छे से उसको कट करके पानी के साथ मिक्स करके इसको क्यूब में डाल लेना है ताकि इसका छोटे छोटे क्यूब बन जाए। इसको चार से पाँच घंटे तक फ्रिज में रख देना है एंड रेडी हो गया है हमारा क्यूब। ये बहुत ही अच्छे से आपको फेस को फ्रेश रखेगा, इंस्टेंट ग्लो देगा, पफीनेस भी रहता है ना सुबह सुबह उठ के, वो भी नहीं रहेगा। एंड मेकअप से पहले अगर यूज़ करोगे तो फेस में एक अच्छा सा पिंक पिंक ग्लो भी रहेगा, मेकअप बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लगता है। एंड समर के टाइम पे इसको यूज़ करना, क्योंकि ऑलमोस्ट समर आ गया है, फ्रेश बहुत अच्छा फ्रेश लगेगा।
आज मैंने इतना सारा homeremedies यूज़ कर लिया है तो सनस्क्रीन तो लगाना पड़ेगा। सो, ये सनस्क्रीन एक्वालॉजिका का डिटैन वाला है, मैंने थ्री ट्यूब यूज़ किया है, मुझे अच्छा लगा है तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को बता दूं। तो सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि फेस में जितना सारा चीज़ लगाया है वो प्रोटेक्ट रहे। सो, ये सारे चीज़ जो मैंने यूज़ किया है मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरा बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ SHARE कर रही हूँ। अब से आप लोग भी अपना स्किन का, हेयर का एंड बॉडी का ख्याल रखना शुरू करो। घर पे ही homeremedies यूज़ करो ताकि ज़्यादा एक्सपेंसिव भी ना हो, हो एंड आप अच्छे से उसको इजीली फॉलो कर सको। मैं कोशिश करती हूँ कि घर पे ही हर एक चीज़ कर लूँ ताकि अपने आप को मेंटेन रख सकूँ, क्लीन रख सकूँ। सो, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, SHARE, SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए, बाय।